एंटर कर रहे हो ताज में, क्या देखा आपने वहाँ पे?
पूरा ब्लड शेड, खून ही खून था चारों तरफ। वाइफ थी और दो लड़के थे उनके सिक्स फ्लोर पे जो जिंदा जल के ही मर गए थे। तो रूम में चार आतंकवादी और मैं अकेला था। हेड शॉट था पूरा, पूरा फील कर सकता था उसको, पूरा जलन हो रही थी कान के पास। ये कंफर्म हो चुका था कि अब यहाँ से जिंदा नहीं जा सकता हूँ मैं।
सत श्री अकाल दोस्तों, स्वागत है आपका सफरनामा with भज्जी। इस सफ़रनामे में जैसे मैंने बात करी थी कि आपसे मुलाकात कराएंगे कुछ ऐसी शख्सियत की जो हम सब के लिए प्रेरणा स्रोत बन गए हैं और कुछ ऐसे हीरोज़ जो असल में हीरो हैं। फिल्मों वाले हीरो हमने बहुत देख लिए पर्दे पे, क्रिकेट वाले हीरो हमने बहुत देख लिए, और लेकिन असली अगर कोई हीरो है तो वो फौजी होते हैं। और 26/11 की मैं बात करना चाहूँगा आज के इस एपिसोड में, क्योंकि मेरे इस एपिसोड में एक महानायक, जो नायक इस देश के हीरो, असल हीरो, वो उस रात में जो हुआ वो अपनी ज़ुबानी बयां करेंगे। तो मैं welcome करना चाहूँगा प्रवीण भाई तेवतिया का। स्वागत है आपका मेरे इस सफ़रनामा में। और आप यहाँ पे आए हो, आपका सफ़र तो जानेंगे ही जानेंगे, बट वो 26/11 की जो रात, जो आपने वहाँ किया, जो हुआ वहाँ पे, वो आपकी ज़ुबानी सुनेंगे। पर पहले मैं ये जानना चाहता हूँ कि आप कहाँ से हो प्रवीण भाई, कहाँ जन्म हुआ आपका?
आ, सभी सफ़रनामा देखने वाले जितने भी हमारे दर्शक हैं उनको Marine Commando Praveen Kumar Teotia का जय हिंद, नमस्कार।
जय हिंद जी, जय
आ, मैं बिलोंग करता हूँ डिस्ट्रिक्ट बुलंदशहर के एक बहुत फेमस गांव भटौना से, जिस गांव ने इस देश को एक प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह दिए और उनतालीस शहीद मेरे गांव से हैं और एवरेज मेरे गांव से हर घर में फौजी हैं।
जी, जी,
हम दो भाई हैं, दोनों फौजी हैं।
जी, क्या बात, क्या बात है। और फौजी बनने का श- जो शौक या सपना वो जो बचपन से ही था?
विरासत में, विरासत में हमको मिला है।
विरासत में ही है।
दो ही सपने थे जब मैं स्टडी कर रहा था अपनी, कि या तो मैं आर्मी में जाऊंगा आ, या फिर मैं एक अच्छा एक टीचर बनूंगा।
हम्म।
तो आर्मी में जब मैंने तैयारियां शुरू की अपनी साढ़े सोलह सोलह साल की उम्र से, तो जब मैंने भर्ती देखनी शुरू की तो, तो मेरी हाइट कम रह गई।
हम्म।
तो मैंने भैया को ये चीज़ बताई, क्योंकि वो ऑलरेडी आर्मी में थे, तो उन्होंने कहा कि हाइट तो इस तरह से अभी तो उम्र है तुम्हारी, बढ़ जाएगी।
हम्म। हम्म।
मुझे जज्बा था कि मुझे अभी ट्वेल्थ हो गई है, मुझे जाना है, सेवा करनी है देश की, और मैं एनसीसी सी सर्टिफिकेट होल्डर था, सी कर चुका था मैं।
हम्म।
तो मुझे था कि मैं जितनी जल्दी सेना में जाऊं उतना अच्छा।
हम्म।
तो उन्होंने कहा कि इतनी जल्दी तो हाइट तुम्हारी काफ़ी कम है, 162 मेरी उतरती थी उस समय पर, और आर्मी में 170 चाहिए, तो मैं बहुत छोटा दिखता था।
हम्म। जी। हम्म।
तो मेरे भैया ने सजेस्ट किया कि इससे बेहतर आप नेवी या फिर एयरफोर्स में ट्राई करो। तो फिर मैं नेवी में चला गया और नेवी में जो मेरा सफ़र शुरू हुआ वो हाइड्रोग्राफिक सर्वेयर से शुरू हुआ।
ओके।
जो लोग समुद्र में सर्वे करते हैं, चार्ट बनाते हैं, उससे मेरा सफ़र शुरू हुआ।
जी। जी। स्पेशल फोर्सेस में फिर कैसे आपकी वो जो सफ़र रहा वो कैसा रहा?
एक दिन मैं ड्यूटी पर था जहाज़ में और रात की ड्यूटी थी, तो रात को करीब साढ़े दस बजे के आसपास एक जो कमांडो था, मरीन कमांडो, वो मेरे शिप में आया।
जी। जी।
वो उस शिप से ही बेस था, उस शिप से कोर्स करने के लिए गया था।
हम्म। जी।
तो मैंने देखा उसकी ड्रेस बिल्कुल डिफरेंट है, ब्लैक कलर की सारी ड्रेस पहने हुए है, मरून कैप लगाए हुए है और दो बैज पीतल के चमक चमकते उसके चेस्ट पर लगे हुए हैं। तो मैं मुझे आकर्षक लगे वो दोनों चीज़। मैंने बोला ये क्या है सर?
हम्म।
तो वो बोले कि इसको मरीन कमांडो कहते हैं।
हाँ।
तो मैंने, मेरी जिज्ञासा और बढ़ी, तो मैंने पूछा सर ये कैसे बनते हैं?
हम्म।
तो उन्होंने बोला कल सुबह छः बजे मेरे साथ आ जाना, मैं तुम्हें मैं तुम्हें वही दिखाऊंगा कैसे बनते हैं।
अच्छा। हम्म।
तो अर्ली मॉर्निंग मुझे फिर क्यूरियसिटी थी, फिजिकल मेरा पहले से ही गांव से ही मेरा अच्छा था, तो मैं अर्ली मॉर्निंग छः बजे उनके साथ में गया।
हम्म। हम्म।
तो करीब पाँच छः किलोमीटर रन करने के बाद हम बैटल ऑब्स्टिकल कोर्स में घुस गए।
हम्म।
जैसे जैसे वो पार करते रहे मैं उनको पार करता रहा।
ओके।
तो जैसे जैसे वो आगे रस्सियों पे चढ़ते रहे मैं भी उन रस्सियों से पार निकलता रहा।
हम्म।
छह फीट दीवार उन्होंने कभी कूदी तो मैं भी कूद गया।
हम्म।
तो जब फिनिश हुआ बैटल ऑब्स्टिकल कोर्स, तो he was just surprise to see कि भाई
हम्म। ये सब कुछ कर गए, ये जो जितने ऑब्स्टिकल रखे थे वो सब पार कर गए।
तुम पार कर चुके हो, तुम्हें कभी कहाँ से सीखा? तो मैंने कहा मैंने तो बचपन में मैं एनसीसी में था, वहाँ पर मैंने बहुत सीखा है सारी चीज़ें।
हम्म।
प्लस जो हमारा बेसिक ट्रेनिंग था वो वहाँ पर मेरे लिए एक, एक केक वॉक टाइप का है।
हम्म।
तो उन्होंने बोला तुम गलत जगह पर हो, तुम देश की, हाँ उन्होंने कहा तुम गलत जगह पर हो, तुम देश की और ज़्यादा सेवा कर सकते हो एक मरीन कमांडो बन के।
अच्छा, तो उन्होंने पहचान करी। हम्म। हम्म।
तो मैंने कहा कि सर उसके लिए क्या करना पड़ेगा? उन्होंने कहा एप्टीट्यूड देना पड़ेगा, प्लस मैं तुम्हारी आज शाम को स्विमिंग चेक करूँगा।
हम्म।
तो फिर उन्होंने स्विमिंग के जो टिप्स थे, मैन हम पहले मरीन कमांडो बनने से पहले एक डाइविंग का कोर्स होता है, गोताखोरी का, वो सबसे कठिन है, उसमें सबसे ज़्यादा बंदे आउट होते हैं।
ओके। जी। ओके।
तो उन्होंने
क्या होता है उसमें ऐसा?
अंडर वाटर डाइविंग पूरी, तो उसमें गोताखोरी का कोर्स है, तो वहीं पर आपकी सारी टेस्टिंग होती है।
अच्छा। हम्म।
कुछ लोग मेडिकल में निकल जाते हैं, कुछ लोग जब आपका स्क्रीनिंग चलता रहता है तो स्क्रीनिंग मैन है वहाँ पर, आपका पंद्रह पंद्रह मीटर से आपको ब्रिज से जंप कराते हैं, दस दस मीटर का आपका स्विमिंग स्विमिंग पूल का जंप रहता है।
हम्म। हम्म।
और अगेंस्ट द वाटर आपकी स्विमिंग होती है, अगेंस्ट करंट होता है पूरा, और उसमें आपकी स्विमिंग कराते हैं।
हम्म। ओके।
और फिर आपका एक टैंक का टेस्ट होता है, दस मीटर टैंक में आपका टेस्ट होता है, फ्लोटिंग टेस्ट।
वो क्या होता है?
उसमें क्या होता है कि फोर के जी माइनस बॉयंसी का आपके पीठ पर सेट रहेगा, डाइविंग सेट रहेगा, और दोनों फिन्स आपके हाथ में रखवाएंगे, जो पैरों में पहनते हैं वो दोनों फिन्स आपके हाथ में रहेंगी, मास्क आपके सर के ऊपर रहेगा, और आपको पाँच मिनट एक ही जगह पर स्टडी आपको रहना है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
माइनस फोर के जी बॉयंसी आपका सेट हो गया, प्लस आपके सर का वजन हो गया, प्लस कम से कम दो ढाई किलो की आपकी फिन्स हो गई, तो इतना वजन आपको खड़े रहना, एक ही जगह पर आपको स्टडी होना है।
हम्म।
और फिर वो आपको टास्क देंगे कम से कम पाँच मिनट बाद कि ऑन फिन्स, फिर ऑन मास्क, और फिर आपको डाइव कराएंगे। तो ये सबसे कठिन टास्क होता है उसके अंदर।
हम्म।
तो इसमें सबसे ज़्यादा लोग फेल होते हैं।
ओके।
तो इसमें इसके लिए मुझे उन्होंने पारंगत किया। तो मैं दो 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 ईंट लेकर प्रैक्टिस करता था, एक ईंट इस हाथ में लेता था और एक ही ईंट इस हाथ में लेकर प्रैक्टिस करता था।
और उस टेस्ट को पास करने के लिए कितने घंटों की जो है प्रैक्टिस है?
कम से कम छः से आठ महीने की आपको ट्रेनिंग चाहिए पूल की, या दो दो घंटे हम लोग ट्रेनिंग करते थे एक ही जगह पर खड़े रहने की, तब जाकर आप माइनस फोर के जी बॉयंसी है, प्लस आपका सर का भी वेट होता है, प्लस एक अंदर से डर रहता है कि कहीं आप आउट ना हो जाओ एक छोटी सी चीज़ से लेकर।
हम्म। हम्म।
तो ये डर आपको एक ही चीज़ से दूर हो सकता है, वो है एक परफेक्ट ट्रेनिंग।
जी।
तो परफेक्ट ट्रेनिंग जब तक आप नहीं करोगे तो अपने ऊपर आपको कॉन्फिडेंस नहीं आएगा।
बिल्कुल।
तो कॉन्फिडेंस बिल्ड होता था उस पूल में। तो उन्होंने वो चीज़ मुझे बताई और बस वही चीज़ मेरी कहूँ कि नई चीज़ थी मेरे लिए सीखने की, और मैंने उसको बहुत बेहतरीन तरीके से सीखा। और पहला जब मेरा कोर्स आया तो जनवरी दो हज़ार पाँच से मेरा कोर्स था।
हम्म।
उस समय पर 26 दिसंबर 2004 को सुनामी आ गई थी, तो मैं शिप में ही था।
जी।
तो हमारे शिप को श्रीलंका जाना पड़ा, तो मैं उस उस टीम का हिस्सा वहाँ पर।
जी। तो श्रीलंका सुनामी तो श्रीलंका भी बहुत आई थी।
हाँ जी, तो उस समय पर गाले हार्बर और कोलंबो, ये हमने पूरा पूरा सर्वे किया था और उसको क्लियर किया था।
जी। अच्छा। ओके।
तो उसमें मैं शामिल था, रेस्क्यू टीम का हिस्सा रहा मैं उसमें।
ओके। बहुत सारे लोग जो हमारे साथ जुड़े हैं, मैं उन सबको उसी पे ले आता हूँ, क्योंकि वो छब्बीस ग्यारह की वो रात जब वहाँ पे मुंबई में ताज में जो आतंकवादी घुस आए थे, मुझे याद है मैं तब उड़ीसा में था, India और इंग्लैंड का मैच चल रहा था, और जैसे ही वो मैच ख़त्म हुआ और हमने न्यूज़ देखी तो वो लगा कि शायद कोई आपस में किसी का झगड़ा हो गया है, किसी गैंग का झगड़ा हो गया है मुंबई में, किसी को पता ही नहीं था क्या हो रहा है।
जी।
आपको कैसे और कब पता लगा था कि छब्बीस ग्यारह का जो सीरियसनेस है वो कितना है और कौन यहाँ पे आया हुआ है, किसने हमला किया है?
और आपको कब बताया गया कि आपको अब निकलना है?
जैसा कि सर आपने क्रिकेट मैच को इंक्लूड किया है, तो मैं उस, उस दिन की जो पूरी घटना है वो दोपहर के 12 बजे से शुरू होती है मेरी घटना।
हम्म। जी।
तो दोपहर के 12 बजे मैं ड्यूटी पर गया था और 4 बजे मैं रिलीव हुआ ड्यूटी से।
हम्म।
फिर मैं अपने ऑफिस आया, ऑफिस से मैंने अपना रिजर्वेशन करवाने के लिए जो वारंट था वो लिया और 5 बजे की बोट से मैं मुंबई गया।
जी।
6 बजे वहाँ पे पहुँचे।
बोट से?
जी जी, जो हमारा आइलैंड एक है करंजा एक जगह है, तो मुंबई से वो 5 नॉटिकल माइल दूर है, तो हमारा जो आने जाने का सफ़र है वो बोट से ही होता है वहाँ से।
अच्छा, जी। ओके। ओके।
तो बोट पकड़कर मैं 5 बजे की बोट पकड़कर मैं मुंबई आया था और वहाँ पर मैंने अपना रिजर्वेशन करवाया।
जी।
2 दिन बाद मुझे छुट्टी जाना था, उसी दिन की ये घटना है।
अच्छा।
और रिजर्वेशन करवाने के बाद जहाँ लियोपोल्ड कैफ़े है उसी साइड में अपने मोबाइल को मैंने रिचार्ज करवाया और रीगल सिनेमा के बिल्कुल सामने एक गन्ने के जूस की एक दुकान है, वहाँ पर मैंने गन्ने का जूस पिया और वहीं 1 किलोमीटर चलते ही फिर हमारा गेट है, अंदर घुस जाते हैं।
हम्म। हम्म। जी।
तो मैं 8 बजे की बोट से 8 बजे की बोट पकड़ कर 9 बजे मैं वापस वापस करंजा पहुंचा, अपनी यूनिट पहुंचा।
चले गए आप।
तो मैं जब वहाँ पे पहुंचा तो 9:30 बजे के आसपास में अपनी यूनिट में पहुंचा। तो मैंने देखा जहाँ पर खाना वाना खा रहे थे लोग, तो वहाँ पे अपना क्रिकेट मैच चल रहा था।
जी।
तो मैंने खाना खाया और फिर मैं जब मैच में गया तो वहाँ पे भी क्रिकेट मैच चल रहा था। सहवाग जी हमारे बैटिंग कर रहे थे। तो अब मेरा 12 बजे से रात को ड्यूटी था, तो 12 बजे से रात को 4 बजे तक ड्यूटी है, तो फिर आपको थोड़ा सा रेस्ट कर लेना चाहिए, सो जाना चाहिए।
जी।
तो थोड़ी देर मैंने मैच देखा और मैंने इस लिए मैं फिर कि यहाँ पर सोना ठीक नहीं है, लोग डिस्टर्ब करेंगे मैच से, तो मैं रूफ टॉप पे चला गया, छत पे, जहाँ पर कोई डिस्टर्बेंस नहीं था, और मैं वहाँ पे जाके सो गया। तो मेरी आंख खुली पौने बारह बजे। फटाफट मैं आया और मैंने अपना ड्रेस चेंज किया, साइकिल उठाई और 1 किलोमीटर दूर हमारा जो गार्ड रूम होता है जहाँ पर ड्यूटी थी वो वहाँ पर गया मैं। जब मैं वहाँ पे पहुँचा हूँ तो वहाँ पर जो ऑफिसर ऑफ द डे थे वो मेरे साथ कश्मीर में थे।
अच्छा।
तो हम दोनों बड्डी थे वहाँ पर कश्मीर में। तो उन्होंने जैसे ही मुझे देखा तो उन्होंने कहा कि प्रवीण, मुंबई पर इस तरह से आतंकवादी हमला हुआ है और मुंबई के जो टॉप पुलिस ऑफिशियल्स हैं वो शहीद हो गए हैं और ये हमारे पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है terrorist को मारने की।
हम्म। हम्म।
जिन terrorist को हम जंगलों में ढूंढ रहे थे, जगह जगह ढूंढ रहे थे, रातों जगते थे उनके लिए, बर्फ पर बैठते थे, वो मौका आज हमें ईश्वर ने इसी मुंबई शहर में हमें दे दिया है। तो वो हमारे लिए तो एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी और उसको हमने बखूबी निभाया। तो उन्होंने कहा आ, आप एक काम करो, आप फटाफट आर्मरी चले जाओ अपना।
तो कितने जब आप, आप आपको जब ये बताया उन्होंने कि मुंबई पे अटैक हुआ है और आपको बताया कि आपको निकलना है मुंबई के लिए, कितने साथी थे आपके जो आपके साथ वहाँ से निकले हैं?
तो हम दो टीम में इकट्ठा हुई फिर।
जी।
तो उन्होंने बताया कि एक टीम, दो टीम ऑलरेडी डेप्यूट हो चुकी है, एक टीम ट्राइडेंट में काम कर रही है और एक टीम ताज में काम कर रही है।
जी।
तो दो टीम ऑलरेडी वहां पर जा चुकी है, अब और दो टीम जानी है जो कि ताज में काम करेंगी, कि ताज के ऊपर ज़्यादा हमला हुआ है और ज़्यादा कैजुअलिटी वहां पर हुई है और ताज में कुछ सर्कमस्टांसेस बन सकते हैं हॉस्टेज सिचुएशन के।
जी।
तो पहले हॉस्टेज सिचुएशन को हमको टैकल करना है। तो मैं आर्मरी पहुंचा, वहां पर जब मैं वेपन ड्रॉ करने लगा तो मुझे पता चला कि जो सीक्यूबी वेपन होता है क्लोज क्वार्टर बैटल का, वो वेपन वहां पर प्रॉपर काउंटिंग में मौजूद नहीं है, इतनी ज़्यादा संख्या नहीं है वहां पर। तो मुझे एके मिली। फिर हम हेलमेट की तलाश करने लगे तो हेलमेट नहीं मिला। बुलेट प्रूफ जैकेट ढूंढने लगे, जो अवेलेबल हैं उनकी ही मैं बात कर रहा हूँ उस समय की। तो वो जो ए के फोर्टी सेवन की गोली को झेल सके वो जैकेट भी वहां पर नहीं थी।
अच्छा।
तो जो अवेलेबल था हमारे लिए वो वहां पर हमने लिया। कम्युनिकेशन सेट नहीं था कि हम आपस में बात कर सके, क्योंकि हमारा जब ऑपरेशन चलते हैं तो पूरा का पूरा हमारा मेन इक्विपमेंट ही है जो हमें आपस में कनेक्ट रखता है।
हम्म। हम्म। जी।
और प्रॉपर वेपन है तो आपकी मतलब यह है कि आपके सामने चाहे कोई भी आ जाए, आप किसी भी सिचुएशन में आराम से आप निकल सकते हो, आराम से किसी भी terrorist को मार सकते हो।
हम्म।
अब ऐसे सिचुएशन में जब अर्बन एरिया में हो और बिल्डिंग के अंदर आपको ऑपरेशन करना हो तो आपके लिए एके खुद एक खतरा है।
हम्म। कैसे?
जब एके आप, क्योंकि गोली रिकॉचिट होती है उसकी और पेनिट्रेट उसका जो है पेनिट्रेशन पावर है बहुत ज़्यादा है उसकी, और रिकोचिट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं उसके।
वो कैसे? अच्छा। हम्म।
तो उसके लिए आपको nine M M M P five चाहिए, चाहिए होती है, तो वो वहाँ पर अवेलेबल नहीं थी।
हम्म। अच्छा।
तो हम दो टीम फिर हम लोग मुंबई पहुँचे। मुंबई पहुँचे तो मेरा एक जानने वाले व्यक्ति थे वहाँ पर बोट पुल पर, मैंने उनसे रिक्वेस्ट की, जो चार मटरोला हमको वहाँ से मिल गए, वॉकी टॉकी हम जिसको कहते हैं, लेकिन वो भी उतने संख्या में नहीं रहे जितने होने चाहिए।
जी।
फिर हम ताज में गए। ताज में हमारी ब्रीफिंग वगैरह तो ऐसी कुछ खास हुई नहीं, और ना ही हमारे पास कोई ब्लूप्रिंट, ब्लूप्रिंट कुछ भी नहीं था, एकदम ब्लाइंड एंट्री थी हमारी ताज में।
अच्छा। अच्छा।
तो ये
सबसे पहले जब आप एंटर कर रहे हो ताज में, क्या देखा आपने वहाँ पे?
पूरा ब्लड शेड, खून ही खून था चारों तरफ।
और ये कितने बजे आपने एंट्री करी थी?
हमने करीब ढाई बजे के आसपास हमने रात को एंट्री की ताज के अंदर।
और ये मिशन जो है वो
हमारी एक टीम पहले काम कर रही थी, तो वो गेस्ट, गेस्ट जो थे उनको निकाल रहे थे और हमने भी उसमें सहयोग किया।
हाँ।
कुछ इंजर्ड थे उनको हमने एम्बुलेंस में, एम्बुलेंस तक पहुंचाया। कुछ बहुत ज़्यादा सीवियर इंजर्ड थे तो उनको भी हमने जो जो बात करने की हालत में था हम उसी बॉडी को उठाते हैं।
हम्म।
कोई डेड बॉडी है उस डेड बॉडी को हम नहीं उठाते हैं क्योंकि उसमें हमको खतरा हो सकता है, क्या पता उसके अंदर हैंड ग्रेनेड लगाया हो या कुछ लगाया हो, तो इसलिए डेड बॉडीज़ को हम टच नहीं करते। लेकिन जो इंजर्ड है उसको हम लोग बात करके कुछ पता चल जाता है हमको, तो हम उसको सही जगह तक जो है वो पहुंचा देते। तो पहुंचाने का काम कर रहे थे। तो ताज काफ़ी हद तक खाली हो गया था, लेकिन जो चैम्बर हॉल था उसके अंदर 150 प्लस लोग फंसे हुए थे।
हम्म। हाँ जी, क्योंकि हमने कई बार देखो बाद में तो अब फिल्में बहुत बन गई, बट फिल्मों में जो होता है वो शायद हमें उतना ही पता लगता है जितना बहुत मिनिमल सी चीज़, क्योंकि आपने तो वो लम्हा जो है वो बिल्कुल अपने हाथों से वो जो वहाँ पे चीज़ें देखी हैं और करी हैं, तो आप ज़रा बताएंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा कि क्या-क्या हुआ वहाँ पे।
पहले तो जब मैं वहाँ पे नीचे लॉबी में था तो जो ओल्ड हेरिटेज विंग को और न्यू टावर को जोड़ती है, मैं उस लॉबी में वहाँ पर खड़ा हुआ था अपनी पोजीशन लेके।
जी।
तो एक आदमी था जो रो रहा था और फ़ोन कॉल कर रहा था वहाँ से, और वो लॉबी को क्रॉस करने की उसने कोशिश की, तो मैंने उसको वहीं पर रोक दिया कि आप उधर नहीं जा सकते क्योंकि ओल्ड हेरिटेज विंग में पूरा आग लगा हुआ था। तो मैंने उनको वहीं पर रोका।
हम्म, और फायरिंग भी वहीं हो रही थी शायद।
फायरिंग ऊपर ही चल रही थी और आग जल, आग, आग पूरा फैला हुआ था वहाँ पर।
जी।
तो मैंने उनको रोका वहाँ पर। तो मैंने कहा कि आप नहीं जा सकते। तो, तो उन्होंने कहा कि मैं अपनी वाइफ को फ़ोन कर रहा हूँ, फ़ोन नहीं लग रहा है। तो उन्होंने कहा कि आपका जो भी गेस्ट है, जो भी लोग हैं, आप हमको बताइए, हम लाएंगे, हम आपकी लाइफ को रिस्क में नहीं डाल सकते। तो मुझे बाद में पता चला वो जनरल मैनेजर थे करमवीर सिंह कांग, जो उनकी वाइफ थी और दो लड़के थे उनके सिक्स फ्लोर पे जो जिंदा जल के ही मर गए थे।
अच्छा। अच्छा।
तो ये बड़ी दुर-, दुर्घटना ही कहेंगे हम, दुख-, दुखद घटना है उनके जीवन की। लेकिन मैं उनके साहस को सम्मान करूंगा कि वो वहीं पर टिके रहे इतना सब कुछ होने के बाद भी। फिर हमारी एक टीम गठित हुई चार लोगों की, जो चैम्बर में लोग फंसे हुए थे उनकी, उनके लिए, प्लस taj hotel के जो मैनेजिंग डायरेक्टर थे वो उनका ऑफिस भी चैम्बर के नेक्स्ट ही था, उनको निकालने के लिए हम लोग पूरे गेस्ट को निकालने के लिए, उनको निकालने के लिए हमारी टीम गई।
हम्म।
तो जब हम, अ, उनसे हम सीढ़ियों से गए, सीढ़ियों से हम सेकंड फ्लोर पे पहुंचे। तो मैंने देखा सामने कि एक डोर है, आधा शीशा है और आधा लकड़ी है। तो मैंने नॉक, उधर से कुछ साउथ अफ्रीकन्स कहें या अफ्रीकन कहें, वो कुछ आ रहे थे। तो मैंने दरवाज़ा नॉक किया और मैंने अपना आई कार्ड शो किया कि हम यहाँ पर आपको निकालने के लिए आए हैं। तो उन्होंने दरवाज़ा खींचा, खोलने की कोशिश की, दरवाज़ा उनसे नहीं खुला। तो हम समझ गए कहीं ना कहीं लॉक, दरवाज़ा लॉक है ये। तो हम पीछे हटे, मैं पीछे हटा।
ये वही दरवाज़ा है जहाँ पे होस्टेजेस थे?
हॉस्टेज थे, हाँ। इसमें आपके अडानी साहब, चार मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, दो जर्मन सीनेटर, बॉलीवुड के बहुत अच्छे अच्छे हस्तियाँ उसमें फंसी हुई थी, महाराष्ट्र गवर्नमेंट के ब्यूरोक्रेट्स, तीन शादियों के गेस्ट, अप्रोक्सीमेट 185 लोग उसके अंदर थे। और उनको ही हॉस्टेज बनाने के लिए टेररिस्ट हमसे 30 सेकंड पहले पहुंचे थे उस जगह पर।
अच्छा।
और जैसे ही उन्होंने हमारी आवाज़ सुनी थी, ये सीसीटीवी से पता चला, तो वो पीछे वाला एक हॉल था, उसके अंदर घुस गए।
हम्म।
तो हम फिर, जो मैं आगे था तो मैं पीछे मुड़ा कि ये दरवाज़ा तो बंद है, बाद में खोल लेंगे, निकाल लेंगे इनको। तो पीछे एक और दरवाज़ा था, तो हमने दरवाज़ा, अपने कमांडो प्रिकॉशंस होते हैं उसके आधार पर मैंने दरवाज़ा खोला। तो दरवाज़ा में अंदर देखा झांक कर, तो पूरा का पूरा अंधेरा था। दो स्टेप हम लोग गए लेकिन अंधेरा था। तो हमारे जो टीम कमांडर थे उन्होंने कहा कि तेवतिया, रूम में अंधेरा है, हमें ये नहीं पता कि कितने लोग अंदर हैं, तो बेहतर है मैं और चार लोगों को लेकर आता हूँ, तब तक आप यहीं पर वेट करो।
हम्म। हम्म।
तो हमारी पूरी टीम वहाँ पर थी, प्लस जो हमको रास्ता दिखा रहा था वो था taj hotel का सिक्योरिटी मैनेजर, बहुत ब्रेव बंदा था।
जी।
तो वो आगे चलने, उनका सुनील कुड़ियादी।
क्या नाम था उनका? अच्छा।
तो स्टार्टिंग में जब हमारी टीम चल रही थी तो आगे चलने लगा, तो मैंने उसको रोका कि भाई आपको कुछ हो गया तो हमको गाइड कौन करेगा, अगर गोली आएगी तो पहले गोली हम खाएंगे और पहले गोली मैं खाऊंगा और मारूंगा भी मैं ही, आप टेंशन मत लो, आप बस हमें रास्ता दिखाओ, हम कहाँ जाना है, किसको निकालना, बस आप बताते रहो, हम अपने आप कर लेंगे बाकी सब। तो जब चार और लोगों को लेकर आए हमारे टीम कमांडर, तो उन्होंने मुझे टैप किया और कहा कि एंट्री करो। तो मैं एंट्री कर गया रूम के अंदर।
जी।
तो जैसे जैसे रूम के अंदर जाने लगे, अंधेरा था पूरा, तो दस कदम अंदर जाने के बाद में मुझे दो ए के फोर्टी सेवन के सेफ्टी कैच की आवाज़ सुनाई दी मेरे राइट साइड से।
हम्म। ओके।
तो मैं समझ गया कि दो टेररिस्ट यहाँ पर हैं।
हम्म।
प्लस
पर नज़र नहीं आया कि कौन कहाँ है।
हम लोग रोशनी से अंधेरे में हैं, रोशनी हो रही है अंदर, बाहर रोशनी है लॉबी में, और हम अंधेरे में जा रहे हैं, तो एकदम से नहीं दिखाई देगा।
हाँ। पर उन पर उनको नज़र आ रहा है कि कोई अंदर आ रहा है।
उनको नजर आ रहा है, हाँ उनको नजर आ रहा है सब कुछ, आपका बॉडी फिगर सब कुछ, वेपन सब कुछ नजर आएगा, तो उनको पता चल गया।
हम्म।
इसलिए उन्होंने अपना जो एके का जो शिफ्ट किया सेफ्टी कैच, वो पहले सिंगल में होगा, उन्होंने बर्स्ट में उसको शिफ्ट किया।
अच्छा।
यानी कि अब समझ गया कि अभी जो गोलियां हैं वो सिंगल शॉट नहीं आएंगी, बर्स्ट में गोलियां आएंगी, तो बेहतर मैं यहाँ पे पोजीशन ले लूँ अपनी।
हम्म।
तो मैंने जैसे ही सुना और मैंने सेम टाइम अपनी पोजीशन ले ली।
हम्म।
उस जगह पर ही, उसी रूम के अंदर चारों terrorists थे,
अच्छा।
चारों एक ही जगह पर थे उस समय पर।
ओके।
तो मैंने अपनी पोजीशन ली वहाँ पर, और मैंने जहाँ से मेरी मुझे आवाज़ आई थी, मैंने अपना वेपन उधर की तरफ एम कर दिया और ट्रिगर पे मैंने उंगली लगा दी। और बस हम लोग कहते हैं ना कि 10 सेकंड 20 सेकंड और मुझे मिलते तो मुझे थोड़ा सा और दिखाई अच्छा देने लगता। तो मैं वेट कर रहा हूँ किसी भी मूवमेंट का, कोई मूवमेंट हो, तब तक उधर से मुझे एक फ्लैश दिखाई दिया, तो मुझे पता चल गया कि गोली चल चुकी है। तो मैंने भी अपना ट्रिगर यहाँ से दबा दिया।
हम्म।
तो मुझे यह याद है कि 3-4 गोलियां मेरी फायर हुई, और उसके बाद मुझे ये पता नहीं मेरे साथ क्या हुआ।
हम्म। अच्छा।
जब मैंने खुद को पाया तो ये था कि एक तो बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था मेरे, जलन हो रही थी बहुत ज़्यादा, जलन बहुत ज़्यादा थी, और हेड शॉट था पूरा, पूरा फील कर सकता था उसको, पूरा जलन हो रही थी कान के पास में।
ये आपका जो कान है यहाँ, ये आपके, अच्छा, ये गोली लगी थी आपके।
ये का, हाँ पूरा उखाड़ के ले गई थी गोली इसको, गोली लगी पूरा यहाँ से पूरा उखाड़ दिया था। तो एक्चुअली मेरा जो, अ, चिक था ये वाला, ये बट के ऊपर लगा हुआ था गन की, ऐसे नहीं था, ये ऐसे था। तो जब उन्होंने हेड शॉट लिया होगा तो हेड शॉट कान पे लगा, ऐसे था, तो पूरा उखाड़ दिया।
हम्म।
थोड़ा सा एक एम एम भी इधर होता तो आंख के आर पार गोली निकल चुकी होती।
जी।
उस दर्द को पूरा झेला मैंने और कारपेट में पूरी उंगलियां घुसेड़ दी मैंने, ताकि कोई साउंड क्रिएट ना करूं, क्योंकि अगर साउंड क्रिएट करूंगा तो उनको पता चल जाएगा कि ये बंदा इंजर्ड हो चुका है, तो उनकी ताकत ज़्यादा बढ़ जाएगी। फिर, फिर मैंने अपने आप को अपने धैर्य बांधा और फिर मैंने अपने बड्डी को ढूंढना शुरू किया।
पर आपके कान के अलावा और भी कहीं गोली लगी थी?
जी जी, और भी लगी है, वो बाद में लगी।
अच्छा।
तो फिर मैंने अपने बड्डी को ढूंढा, तो मैंने पाया कि मैं इस रूम में अकेला ही बचा हूँ, मेरी पूरी टीम फॉल बैक हो चुकी है।
अच्छा।
तो उस रूम में 4 आतंकवादी और मैं अकेला था।
हम्म।
तो फिर मैंने ढूंढा आपस एक कि मैं अभी जगह पर कहाँ पे कवर लूँ ताकि मैं अपने आप को कवर करके मैं फायर कर सकता हूँ उनके ऊपर। तो मैंने पाया, अ, थोड़ी दूर पर सोफ़ा और दीवार के बीच में थोड़ी जगह है, तो मैंने अपना वेपन को थाई पे लिया और खिसक खिसक के उस जगह पर मैंने अपना कवर लिया। और फिर मैंने जब देखा अपने कान को तो पूरा ये पूरा मांस का लोथड़ा लटका हुआ था और कान के पास पूरा ब्लीडिंग हो रही थी। फिर मैंने हार नहीं मानी और मैं कंटिन्यू उनके ऊपर सिंगल शॉट में मैं उनके ऊपर फायरिंग करता रहा। फिर मुझे लगा कि इनको मैं गोली से नहीं मार सकता, तो मैंने हैंड ग्रेनेड यूज़ किया अपना, हैंड ग्रेनेड निकाला और मैंने जहाँ से मेरे ऊपर फायरिंग आ रही थी मैंने उधर की तरफ उसको लॉब कर दिया।
हम्म। जी।
ग्रेनेड के दो साउंड मुझे सुनाई दिए, दो, तो जहाँ पर मुझे फेंकना था बिल्कुल एग्जैक्ट उसी लोकेशन पे जाके वो ग्रेनेड गिरा था।
हम्म।
तो मैं, क्योंकि मैं भी खुद ग्रेनेड की चपेट में हूँ, अगर ग्रेनेड फटेगा तो मैं भी जाऊंगा, ये जानते हुए मैंने ग्रेनेड फेंका था कि इनको ऐसे नहीं मारा जा सकता और मेरी टीम बाहर है, वो अंदर आ नहीं सकती, कम्युनिकेशन सेट मेरे पास में है नहीं कि मैं बता सकूं मैं जिंदा हूं, और इनकी लोकेशन ये है, मैं लोग कुछ नहीं बता पा रहा हूं।
हम्म, बिल्कुल। जी। हम्म।
तो सारा का सारा डिसीजन मेरे पास ही था। तो ये मेरे लिए लास्ट, लास्ट डिसीजन था कि अब यहाँ पर कुछ हो नहीं सकता, तो बेस्ट है एक ब्रह्मास्त्र लास्ट इस्तेमाल करते हैं। और कितनी देर तक मैं फायरिंग करूंगा, क्योंकि ब्लीडिंग हो रही है, तो धीरे धीरे मेरी भी क्षमता है, एक ह्यूमन बॉडी है, उसकी क्षमता है, वो उस लेवल तक ही जा सकती है।
जी।
तो मुझे लग रहा कि हाँ आधा घंटे के आसपास हो चुका है और धीरे धीरे मेरी जो एनर्जी वो डाउन होगी ब्लीडिंग की वजह से।
जी।
तो मैंने फिर
कितनी देर ये एनकाउंटर चला आपका?
तीस मिनट के आसपास
तीस मिनट के आसपास। और वो भी फायरिंग करते रहे?
वो फायरिंग, जैसे मैं सिंगल शॉट लेता था वो सीधा बर्स्ट में फायरिंग करते थे।
अच्छा।
तो ग्रेनेड जो मैंने फेंका, मैंने दस तक काउंटिंग की, वो ग्रेनेड नहीं फटा।
ओके।
अगर वो ग्रेनेड फट जाता तो अर्ली मॉर्निंग पाँच बजे ऑपरेशन पूरा का पूरा ताज का खत्म हो चुका होता
हम्म।
पूरा।
वो किस लिए नहीं फटा वो ग्रेनेड?
ये कुछ टेक्निकल रीजन रहे होंगे, मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ उसका।
जी।
फिर मेरी टीम के जो लोग थे, जो मेरे टीम कमांडर थे, उन्होंने सोचा कि इतनी देर तक कोई बंदा जिंदा रह ही नहीं सकता।
हम्म।
तो उन्होंने मान लिया कि प्रवीण तेवतिया अंदर शहीद हो चुका है। तो उन्होंने अंदर टीयर गैस का शेल जो है वो फेंक दिया। उन्होंने ये चीज़ कंफर्म की सिक्योरिटी मैनेजर से कि इस दरवाजे, यहाँ पे जो ये हॉल है, इसका एंट्री और एग्जिट कौन सा है।
हम्म।
तो उन्होंने बताया कि यही एंट्री है और यही एग्जिट है, एक ही है।
एक ही दरवाजा। और क्या ये रूम था या हॉल था, ये क्या था?
ये हॉल था जिसका एक और दरवाजा किचन में जाके खुलता था।
अच्छा। अच्छा।
तो उन्होंने इसलिए अंदर टीयर गैस ठोक दी कि प्रवीण तेवतिया तो शहीद हो चुका है, जब terrorist आएंगे तो उनको हम आराम से टैकल कर सकते हैं।
हम्म।
तो एक्चुअली हुआ उल्टा, फिर जो टीयर गैस का सेल था वो मेरा पास आके एक्सप्लोड हुआ, एक्सप्लोड हुआ। तो धीरे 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 उसने सफोकेशन शुरू कर दिया, तो खांसी आई, जैसे ही खांसा तो उन्होंने बर्स्ट में फायरिंग की।
हम्म।
तो ये कंफर्म हो चुका था कि अब यहाँ से जिंदा नहीं जा सकता हूँ मैं, या तो आप ऑक्सीजन की कमी की वजह से मरोगे या अब गन शॉट से मरोगे, डिसीजन आपका है।
अच्छा।
तो मैंने वही सोल्जर वाला डिसीजन मैंने लिया कि नहीं, बेहतर है कि मैं आखिरी सांस तक अपने देश के लिए, अपने लोगों के लिए लड़ते हुए मरूं।
हम्म।
फिर मैंने खड़ा हुआ उस जगह पर और मैंने हिप पे अपना वेपन लिया और हिप से पूरा मैंने एरिया को स्विप किया पूरा के पूरा, ताकि जो भी फायरिंग आ रही है, जहाँ से भी आ रही है, पूरा का पूरा जब आप स्विप करोगे तो पक्का गोली लगनी ही लगनी है किसी न किसी को। मैं तो मरूंगा ही, मुझे पता है कि मुझे दुनिया की कोई ताकत बचा ही नहीं सकती, क्योंकि रेंज बहुत कम है। और जब बस 10 से 12 मीटर के आसपास, हाँ, तो मुझे पता है कि ये जब ए के फोर्टी सेवन की गोलियां आपके ऊपर चलेंगी तो ये पता नहीं चलेगा कौन सी कहाँ से निकली है, तो जिंदा रहना तो संभव ही नहीं था।
कितना फासला था आप? 10 से 12 मीटर।
ये चीज़ सोचकर मैंने वहाँ पर खड़ा हुआ और मैंने गोलियां चलाई और दरवाजे की तरफ मैंने भागने की कोशिश की। तब तक मुझे पच-, पता चल चुका था कि गोली चेस्ट के आर पार जा चुकी है, चेस्ट में लगा है कुछ, ऐसा लगा जैसे किसी ने जैसा ना कुछ ठोक दिया हो ऐसा। लेकिन बॉडी मूवमेंट में थी तो मैं लॉबी में जाके गिरा।
अच्छा।
लॉबी, लॉबी तक दरवाजा क्रॉस कर चुका था तब तक। तो वहाँ पे मेरी पूरी टीम थी, उन्होंने मुझे वहाँ से, जैसे मैं लॉबी में टर्न किया हूँ तो मेरी उंगली ट्रिगर पे थी और वेपन मेरा डाउन हो चुका था। तो मुझे याद है कि ये गोली मेरी वहाँ पर चली थी और लॉबी के अंदर, लॉबी के अंदर एक गोली जो है वहाँ पे अभी भी उसका निशान उस फ्लोर के ऊपर है।
लॉबी के अंदर। अच्छा।
उसके बाद मैं स्प्रिंग की तरह वहाँ पर गिरा हूँ, मुड़ अपने, और कुछ बचा ही नहीं शरीर में कुछ। फिर मेरी टीम मुझे उठाकर जब लॉबी से नीचे लेकर आई,
तब आप सांस ले रहे थे या आपको तब तक होश नहीं?
कुछ नहीं पता था मुझे। जब ताज के नीचे, अ, लॉबी से बाहर निकाला, दरवाजे से बाहर निकाला, तो कैमरे की जो लाइट है, फ्लैश है, वो मेरी आंखों पे एकदम से पड़ी, तो मुझे एकदम से फिर से होश आया। तो मैंने वही अपना राइट हैंड जो मेरा वेपन था, वही मेमोरीज सारे एकदम से वापस आए। तो मैंने अपने राइट हैंड में वेपन था मेरे, तो मैंने उसको उठाने की कोशिश की, तो मैं हाथ नहीं उठा पाया अपना।
अच्छा।
आंखें खोलने की कोशिश कर रहा हूँ, आंख नहीं खोल पा रहा हूँ मैं। कुछ बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं बोल नहीं पा रहा हूँ। तब तक मुझे एम्बुलेंस में लिटा दिया गया और हमारे एक और कमांडो थे मेरे साथ में, उन्होंने मुझे कहा कि तेवतिया ब्रीथ करते रहो, ब्रीथ करो, ब्रीथ करो। अब ब्रेन तो आपका ऑटोमेटिकली चल रहा है, जुबान जा चुकी है, अब इतनी हिम्मत नहीं है कि आप बोल सको, पेन इतना ज़्यादा है, प्लस कुछ निकल ही नहीं रहा, सांस ले रहा हूँ, सांस पे कंट्रोल ही नहीं हो रहा कुछ भी। तब तक फिर, अ, हम लोग अश्वनी पहुँचे। अश्वनी में जाने के बाद फिर हॉस्पिटल, मुंबई में नेवी का हॉस्पिटल है अश्वनी, ये करीब करीब है 8-9 किलोमीटर के आसपास है पूरा।
अश्विनी हॉस्पिटल, ओके। दूरी पे है? अच्छा, तो तकरीबन आपको आधा एक घंटा लगा।
ए, पूरी लाइन क्लियर थी वो तो उस दिन, तो पूरा सब कुछ जाम था, तो एम्बुलेंस स्पीड में थी।
अच्छा।
और जो एम्बुलेंस में जो डॉक्टर थे उनको उन्होंने बोला, हमारे जो साथी थे, कि इसका कुछ करो कुछ करो, तो डॉक्टर भी आ, कुछ कर कर नहीं पाए, वो भी कांप गए उस सिचुएशन को देखकर, क्योंकि पूरा का पूरा फेस पे ब्लड था, तो उनको लगा हेड शॉट है, लेकिन एक और शॉट था जो कि चेस्ट में था, जो कि आपके पूरे पूरे फेफड़े को फाड़ कर निकल चुका था, आर पार निकली थी गोली।
हम्म। जी।
तो जब वो मेरी बॉडी वहाँ पर लेकर गए अश्वनी में, ये राइट साइड में यहाँ यहाँ पे यहाँ पे आर पार हो गई थी गोली।
किस तरफ था वो, किस तरफ? राइट साइड पे आपको
तो तीन शॉट यहीं पर थे, एक मैगजीन, दो मैगजीन यहाँ पर थी, तो एक गोली मैगजीन में पूरे घुस गई, फील्ड मैगजीन थी दोनों ए के फोर्टी सेवन की, और प्लेट थी, तो प्लेट में इतना बड़ा छेद उस गोली ने कर दिया, और एक एम एम बचा होगा अंदर घुसने से।
लगा। अच्छा। जी।
एक गोली रिकॉचिट होकर यहाँ पर लगी चेस्ट के ऊपर, हार्ट के ऊपर, तो वो रिकॉचिट होकर लगी थी तो उसकी इंटेंसिटी जो थी वो कम हो गई, वो बच गई। एक गोली बिल्कुल कॉलर के बिल्कुल पास से निकली मेरे, वो कॉलर को फाड़ दिया, जो बुलेट जैकेट का कॉलर था उसको पूरा फाड़ के निकली। तो टोटल पांच शॉट वहां पर मुझे लगे और तीसरी गोली आर पार हो गई थी।
जी।
तो जब उन्होंने ये ड्रेस वगैरह फाड़ी और ये निकाला, तब पूरी चेस्ट से एक फाउंटेन की तरह ब्लड बह रहा था। तो फिर सेम टाइम उन्होंने ऑपरेट किया और फिर डॉक्टर्स ने कहा कि इसका बचना नामुमकिन है, मतलब सर्वाइव नहीं कर पाएगा क्योंकि लंग्स पूरा फट चुका है और स्प्लिंटर्स बहुत फैले हुए हैं इसकी बॉडी में, इंटरनल ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा है, शायद ही मुश्किल है इसका बचना। मेरे भाई आगे थे तो उनको भी यही कहा कि तीन चार दिन का शायद मेहमान है ये, इसका बचना मुमकिन नहीं है। लेकिन ईश्वर को कुछ और मंजूर था। तो उन्नीस दिन तक मैं आईसीयू में रहा, बड़ा लंबा संघर्ष रहा उन्नीस दिन का। उसके बाद नॉर्मल वार्ड में जब शिफ्ट किए तब जाके कुछ रिलैक्स होना शुरू हुआ। सांस तो फिर भी नहीं आती थी ठीक से, लेकिन जो डॉक्टर थे उन्होंने कहा कि ये मेडिकल साइंस में मिराकल है आपका सर्वाइवल, क्योंकि आज तक मेडिकल हिस्ट्री में ऐसा कभी हुआ ही नहीं कि जिसकी चेस्ट से ए के फोर्टी सेवन की गोली निकली हो और पूरा फेफड़ा फट चुका हो और बंदा जिंदा हो। तो आज तक की हिस्ट्री का वर्ल्ड वाइड मैं ही अकेला ऐसा व्यक्ति हूँ, लंग्स डैमेज सर्वाइवर, जिसका पूरा फेफड़ा फट गया हो और वो बंदा जिंदा खड़ा हो। तो
जाको राखे साइयां मार सके ना कोई। और फौजी बंदा है, फौजी बंदा तो भाई
सब ईश्वर की देन है, आ, ये जीवन उसी की देन है मैं कहूँगा। उसके बाद फिर एक लंबा संघर्ष रहा, कोई ट्रीटमेंट नहीं था इसका।
नहीं। तो जब आप वहाँ पे हॉस्पिटल में हो, आपको पता है आपका ऑपरेशन हो गया, आपको जनरल वार्ड में शिफ्ट कर दिया है, कब पता चला कि अच्छा इसकी अब जीवन जो है ये तो बच गया है, तीन दिन चार दिन का जो वक्त बता रहे थे, क्या चीज़ आपको तो वो पता थी चीज़ या नहीं पता थी?
हाँ जी। नहीं, ये मुझे नहीं पता था। ब्रीथ में मेरे बड़ी दिक्कत होती थी और हर रोज़ मैं जब मैं आ, कुछ भी कर रहा हूँ तो जो सलाइवा है कुछ है तो हमेशा थूक ही है, थूक थूकते हैं हम लोग कुछ, तो हमेशा ब्लड ही ब्लड निकलता था पूरा, क्लॉट्स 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 निकलते थे पूरे मेरे मुंह से हमेशा।
अच्छा। हम्म।
तो ये लंबा सफ़र रहा क्लॉट्स निकलने का।
कितना कितना समय था आपको वो ऑपरेशन के बाद जब आप जनरल वार्ड में आए?
उन्नीस दिन तक आईसीयू में रहा, उसके बाद भी चीज़ें चलती रही और ट्रीटमेंट फिर भी रहे।
उन्नीस उन्नीस दिन तक आपने आईसीयू में रहे।
तो मेरा वज़न कम होना शुरू हो गया था बहुत ज़्यादा।
हम्म।
तो उन्होंने कहा कि अभी ट्रीटमेंट कुछ है नहीं और जो प्लास्टिक सर्जरी है आपकी कान की रिकंस्ट्रक्शन का जो काम है वो बाद में होगा, तो बेहतर है आप अभी एक महीने बाद आप छुट्टी निकल जाना।
हम्म।
तो मुझे फिर सिक ली, हाँ वो मैंने करवाया।
आपने वो तो करवाया नहीं?
जी जी, उसके पांच सर्जरी हुई कान की।
करवाया आपने वो काम? अच्छा।
इसकी भी बड़ी लंबी कहानी।
हाँ,
<laughs> बहुत संघर्ष कान की सर्जरीज का रहा, जो कि ताज के टाटा ट्रस्ट जो है, ताज का ट्रस्ट है, उसने इसमें हेल्प की पूरी ट्रीटमेंट में उन्होंने मेरी।
जी।
तो जब मैं सिक लीव के लिए जा रहा था तब एक बड़ी प्यारी घटना मेरे साथ में हुई राजधानी के अंदर।
हम्म।
तो राजधानी ट्रेन के अंदर जनरली हम देखते हैं ना कि जो डेड बॉडी है उसको हम बाई एयर शिफ्ट करते हैं, लेकिन जो बंदा बन, बच गया है और जो इतना बुरी तरह से इंजर्ड है वो बंदा वेटिंग लिस्ट में है और वो राजधानी से सफ़र कर रहा है।
राजधानी ट्रेन। हाँ जी। वेटिंग लिस्ट में था
वेटिंग लिस्ट में मैं था और किसी ने उस चीज़ के ऊपर कभी ध्यान नहीं दिया कि बंदा कैसे जाएगा।
और आपके साथ कोई नहीं था तब?
नहीं नहीं, कोई नहीं था, मेरा अकेला ही था सब। किसी ने, मैं हॉस्पिटल में भी मैं अकेला ही था, मेरे भाई थे बस। तो मेरा पूरा सफ़र अकेले का ही रहा फिर बाद का भी। तो अकेले ही मैं रहता था, अकेले ही सारा सफ़र रहा।
क्या हुआ वो ट्रेन की जो आप बता रहे थे कि
ट्रेन में आ, मेरे आ, जो गांव के एक और अंकल लगते हैं वो नेवी में थे, तो उन्होंने मेरे साथ में आए, मुझे ड्रॉप करने के लिए आए कि मैं तुझे ड्रॉप कर दूंगा। तो बोला कोई नहीं आ रहा तो मैं आता हूँ। मैंने उनसे उनसे बात की तो उन्होंने कहा कि मैं आता हूँ। तो वेटिंग लिस्ट था तो उन्होंने टीटी से बात की कि ऐसे ऐसे है बंदा यार, ताज में था, इस तरह से मुंबई को इस व्यक्ति ने बताया है, बचाया है, ताज को इसने बचाया, आज टावर खड़ा हुआ है, इस व्यक्ति की देन है।
हम्म।
तो टीटी ने साफ मना कर दिया कि राजधानी में वेटिंग चलता ही नहीं है, बेहतर है आप दूसरी ट्रेन में आप इनको भेज दो, हाँ मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता हूँ।
अरे।